अमीर और गरीब के बीच का फरक जितना बढ़ेगा क्राइम उतना ही बढ़ेगा अमीर के सोसाइटी के अंदर पैसे जादा आने के वज़र से गरीबों तक ये पहुचता नहीं है और वो चीनने की कोशिश करते हैं और इसी वज़र से अनबन पैदा होती है और ये पूरी दुनिया में नॉर्मल है उपर से हमारे यहां तो बहुत अनएजुकेटेड यूथ है सेक्स एजुकेशन नहीं है लेकिन इंटरनेट पे पॉन्ट फ्री अवेलेबल है जो इनके मासूम दिमाग पे गहरा असर डालता है इन्हें समझी नहीं आता क्या करें वो औरत को एक चीज की तरह देखने लगते है और चाहते है कि वो सब उनकी जिल्दगी में भी हो नहीं मिला तो चीनने की कोशिश करते है बिना अंजान की परवा किये वैसे भी खोने के लिए इनके पास कुछ है नहीं इसी डाक रियालिंटी पे ये वेब सीरीज है आईए जानते है इसके बारे में डेली क्राइम्स निर्भया के गैंग रेप केस के उपर आधारित है इसके टोटल सेवें एपिसोड्स है फर्स एपिसोड के अंदर इंसिडेंट का इंट्रोडक्टरी है और बाकी की छी एपिसोड्स में कैसे हमारे डेली के पुलिस एक एक दरिंदे क्रिमिनल्स को पकड़ते है उसके उपर है आईए बात करते है इस वेब सीरीज के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में सबसे मेल में बात करना चाहूंगा रिची महता के बारे में ये इस पूरी की पूरी सीरीज के सुपर हीरो है जिन्होंने direction किया है इस web series का और क्या direction किया है मानना पड़ेगा इनको डिरेक्टर ने इस web series के अंदर tension और बहुत ही suspense बना के रखा हुआ है और ये possible हो पाया है सबसे best actors की वज़े से उनमें से एक शेफाली शाहा इनकी acting की तो मैं सच में दाग देना चाहूंगा इस बन्दी ने जो acting की है थैंक्यू सो मच शेफाली शाह आपने हमें अपने acting का धर्शन कराया थैंक्यू सो मच last but not the least इस series का जो message है बहुत ही बड़िया है मैं आप लोगों को जादा detail में नहीं बताना चाहूंगा आप खुदी इस web series को देख कर experience कीजिए कि एक बहतरीन web series क्या होती है सबसे best web series क्या होती है वैसे तो इस web series का कोई negative point नहीं है बस बीच में थोड़ी सी slow हो जाती है web series but it's okay हमें ये web series इतना बांद के रखती है इतना tension create करती है इतना suspense इतना हमें depressed भी कर देती है emotional attach भी कर देती है कि आप लोगों को इस web series का हर इक episode इतना अच्छा लगेगा इतना worth watching लगेगा कि आप खुदी बोलेंगे वाह! क्या series है यार मैं इस web series को 4.5 star देना चाहूंगा 5 में से ये web series एक deserving web series है और thank you so much Netflix की secret games के बाद ऐसा कोई उंदा लेवल का सबसे best web series हमारे लिए लाने के लिए और ये web series हिंदी में भी available है, please इस web series को देखना जरूर, इस Friday को नई movie release होने वाली है और हम आपके लिए first review लेके आएंगे नई-नी movies के लिए, इस channel को जरूर subscribe कीजिए और bell icon को जरूर दबाईए ताकि सबसे पहले आपको movie का review देखने मिले thank you so much, love you, take care, bye bye